Hello students, welcome to the class. और आज की क्लास में हम पढ़ेंगे Parasitism के बारे में। ये लास्ट क्लास है Population interaction की। इससे पहले हम Mutualism, Protocooperation, Commensalism, Competition, Predation सारे Population interactions के बारे में डिटेल में स्टडी कर चुके हैं। और आज Parasitism और Amensalism पढ़ेंगे और इसके बाद आज ही हमारा Population interaction फिनिश हो जाएगा और next lecture से हम इकोसिस्टम का टॉपिक स्टार्ट कर देंगे कि इकोसिस्टम का क्या structure है, बेसिक्स मतलब इकोसिस्टम के बारे में स्टडी करेंगे नेक्स्ट क्लास से। सो Parasitism के बारे में देखते हैं कि Parasitism कैसा interaction है। देखिए, Parasitism एक ऐसा रिलेशन होता है जिसमें कि दो ऑर्गेनिजम्स ऐसे इंटरेक्ट करते हैं कि जो एक ऑर्गेनिज्म है, एक ऑर्गेनिज्म अपनी लाइफ का कुछ पार्ट या फिर अपनी पूरी की पूरी लाइफ किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म की बॉडी के या तो ऑन द बॉडी, बॉडी के ऊपर या फिर अंदर सर्वाइव स्पेंड करता है। ठीक है, एक ऑर्गेनिज्म था वो दूसरे ऑर्गेनिज्म की बॉडी के अंदर या फिर ऊपर रह रहा है, जिससे कि उसको नरिशमेंट भी मिल रहा है और शेल्टर भी मिल रहा है, रहने की जगह भी मिल रही है। तो जो ऑर्गेनिज्म रह रहा है दूसरे ऑर्गेनिज्म पे साथ, तो उसको बोलते हैं हम Parasite. और जिस ऑर्गेनिज्म से वो नरिशमेंट ले रहा है, शेल्टर ले रहा है, जिसके पास जाकर रह रहा है, तो उसको बोलते हैं होस्ट। अब Parasitism में क्या होता है, एक स्पीशीज को क्या मिला, बेनिफिट। किसको मिला बेनिफिट? जो Parasite था। और किसके लिए वो डेट्रीमेंटल था interaction, किसको लॉस हुआ? होस्ट को। जिस ऑर्गेनिज्म के ऊपर जाके रह रहा है, जिससे न्यूट्रिशन ले रहा है, जिससे शेल्टर ले रहा है, तो उसके लिए तो लॉस ही है। और ये जो Parasite है इसके मजे आ गए, इसको बेनिफिट ही बेनिफिट है। ठीक है, तो ये होता है Parasitism. और Parasitism में क्या होता है कि पैरासाइट्स जो होते हैं ना, वो होस्ट स्पेसिफिक होते हैं। जो भी एक ऑर्गेनिज्म है, Parasite है, अपना नरिशमेंट किसी दूसरे होस्ट से ले रहा है, किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म से ले, ले रहा है, तो वो होस्ट स्पेसिफिक होगा कि उसी स्पेसिफिक होस्ट से लेना है, मतलब एक पर्टिकुलर टाइप की स्पीशीज से ही लेना है। ऐसा नहीं है कि वो ऑर्गेनिज्म अब Parasite है तो वो किसी भी होस्ट के ऊपर जाकर सर्वाइव कर रहा है और उससे नरिशमेंट ले रहा है। होस्ट जो होगा हर Parasite के लिए स्पेसिफिक होगा। क्या होता है कि Parasite और होस्ट जो है को इवॉल्व करते हैं। को इवॉल्व का मतलब है कि Parasite जब इवॉल्व करेगा, कुछ इवोल्यूशन आएगा उसके अंदर कुछ, तो होस्ट के अंदर भी आएगा। जैसे होस्ट है, अब उसके अंदर कुछ रेसिस्टेंट मैकेनिज्म आ गए, उसने अपने आप को Parasite से बचाने के लिए कुछ मैकेनिज्म्स इवॉल्व हुए उसकी बॉडी में, होस्ट की बॉडी में।
तो Parasite भी आगे से कुछ ऐसे मैकेनिज्म्स को इवॉल्व करेगा कि वो काउंटरैक्ट कर दे होस्ट के रेसिस्टेंस मैकेनिज्म को और उसको न्यूट्रलाइज कर दे और फिर से वो सक्सेसफुल हो जाए विद the same host, उसी होस्ट के पास रहने लग जाए। होस्ट ने जो अपने बचाव के लिए रेसिस्टेंस मैकेनिज्म इवॉल्व किए थे उसको काउंटरैक्ट करने के लिए, उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए Parasite अपने भी कुछ मैकेनिज्म्स इवॉल्व करता है ताकि वो फिर से उसी होस्ट के साथ आराम से सर्वाइव कर सके। See how clever Parasite is, है ना। Adaptations देखेंगे Parasite की कुछ कि Parasite है, अब उसको तो किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म के साथ जाके रहना है, तो वो उस हिसाब से उसकी लाइफस्टाइल चेंज हो गई, तो उसके अंदर कुछ Adaptations आते हैं। क्या आते हैं कि अननेसेसरी के सेंस ऑर्गन्स जब उसको चाहिए ही नहीं तो उनका लॉस हो जाता है, है ना, क्योंकि उसको तो किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर सर्वाइव करना है। अडहेसिव ऑर्गन्स आते हैं और सकर्स ये प्रेजेंट होते हैं उसके अंदर। क्यों? क्योंकि ऑर्गेनिज्म को क्या करना है, Parasite को क्या करना है, होस्ट के साथ जाकर रहना है। तो जब वो होस्ट की बॉडी के ऊपर रहेगा, अटैच्ड रहेगा उसकी बॉडी से, तो उसके लिए अडेसिव ऑर्गन्स चाहिए, सकर्स चाहिए। थर्ड थिंग ये है कि जब वो होस्ट की बॉडी से ही सारे न्यूट्रिएंट्स ले लेगा तो उसको खुद के डाइजेस्टिव सिस्टम की जरूरत नहीं है। Loss of digestive system. Next thing is high reproductive capacity. देखिए पैरासिटिक इन्फेक्शन बहुत स्पीड से बढ़ते हैं। जैसे एक Parasite अगर बॉडी में आ गया, मलेरिया का फीवर ही है, कितनी स्पीड से बढ़ता है। जब कहते हैं कि मले-, मलेरिया फैला तो वो मले-, मलेरिया फैलता ही चला जाता है एक, अ, Population में, एक Community में, क्योंकि रिप्रोडक्टिव कैपेसिटी इतनी ज़्यादा होती है कि नंबर ऑफ पैरासाइट्स इंक्रीज होते चले जाते हैं। लाइफस्टाइल इनकी बहुत ही कॉम्प्लेक्स होती है पैरासाइट्स की। क्यों? क्योंकि, अ, इंटरमीडिएट होस्ट भी होते हैं, वन और टू इंटरमीडिएट होस्ट। जैसे एक Parasite है, वो एक किसी होस्ट की बॉडी पे सर्वाइव करता है, उस होस्ट तक पहुँचने से पहले दो इंटरमीडिएट, दो या एक इंटरमीडिएट होस्ट का वो हेल्प लेगा। तो इंटरमीडिएट होस्ट प्रेजेंट होते हैं। दूसरी चीज जिसको आप वेक्टर्स भी कह सकते हैं ना, वेक्टर, ये वेक्टर क्या करते हैं, उसको फाइनली उसके होस्ट तक पहुंचाते हैं। जैसे मलेरिया का ही आप एग्जांपल ले लीजिए, मलेरिया का जो फीवर होता है वो कौन से Parasite से कॉज होता है? वो कॉज होता है, it is caused by Plasmodium. Plasmodium Parasite है जिससे कि ये मलेरिया जो है कॉज हो रहा है। अब प्लाज्मोडियम Parasite बॉडी तक, होस्ट की बॉडी तक कैसे पहुंचेगा? तो उसके लिए चाहिए एक वेक्टर, और वो वेक्टर कौन है? मॉस्किटो। ये मॉस्किटो वेक्टर का काम करता है उस Parasite को होस्ट की बॉडी तक स्प्रेड करने के लिए। तो देख लीजिए कितनी कॉम्प्लेक्स होती है लाइफ साइकिल भी एक Parasite की।
अब Parasite का क्या इम्पैक्ट होता है होस्ट के ऊपर, इस चीज के बारे में पढ़ेंगे। जैसे Parasite था वो होस्ट की बॉडी पे चला गया सर्वाइव करने, या तो इनसाइड द बॉडी या फिर आउटसाइड द बॉडी। अब क्या करेगा ये, जो होस्ट की लाइफ है उसमें उसका सर्वाइवल रिड्यूस कर देगा। हो सकता है कि होस्ट जो है भाई सारा न्यू कितना न्यूट्रिशन लेगा उससे, कितनी सब चीज लेगा, तो होस्ट का सर्वाइवल कम हो जाएगा। सर्वाइवल जब उसका रिप्रोडक्शन रेट कम हो जाएगा, उसकी ग्रोथ कम हो जाएगी, होस्ट की ग्रोथ भी कम हो जाएगी, रिप्रोडक्शन रेट भी कम हो जाएगा। जब रिप्रोडक्शन रेट कम होगा तो न्यू प्रोजेनिस नहीं बनेंगी, न्यू जनरेशन नहीं, आगे Population कम होती चली जाएगी। इसका मतलब है Population डेंसिटी भी कम हो जाएगी होस्ट की। Third next thing is they render host जो है वीक हो जाएगा। होस्ट जब फिजिकली वीक बना देंगे ये Parasite उसको, तो फिर होस्ट का क्या हो जाएगा, वल्नरेबल टू Predation. मतलब कि अब वो जब होस्ट कोई भी वीक पड़ गया तो कोई भी भैया प्रेडेटर आएगा, कोई भी ऑर्गेनिज्म जो उससे ज्यादा पावरफुल होगा और वो प्रेडेटर आके होस्ट को खा जाएगा। क्यों? क्योंकि होस्ट वीक हो गया। तो ये कैसे हुआ? ये भी Parasite से ही हुआ। अब डिपेंड करता है कि होस्ट की बॉडी पे Parasite किस तरीके से रह रहा है, उस हिसाब से Parasite टू टाइप्स के होते हैं, एक्टोपैरासाइट्स और endoparasites. Ectoparasites देखो नाम से पता चल रहा है, एक्टो मतलब आउटसाइड, एंडो मतलब इनसाइड। ऐसे पैरासाइट्स जो फीड करते हैं होस्ट की बॉडी के ऊपर, on the external surface of host, on the external surface है तो इसका मतलब है ectoparasite है। जैसे कि कस्क्यूटा के बारे में आपने पढ़ा होगा, कस्क्यूटा जो है वो एक नॉन ग्रीन कलर प्लांट है। नॉन ग्रीन कलर मतलब ये ग्रीन कलर का नहीं होता, इसकी क्लोरोफिल लॉस हो गया है। अब ये किसी दूसरे प्लांट्स के ऊपर ग्रो करता है, येलो कलर का होता है। अब जब इसे दूसरे प्लांट के ऊपर ही ग्रो करना है, क्लोरोफिल इसमें है नहीं, फोटोसिंथेसिस होगा नहीं, तो लीव्स की भी जरूरत नहीं है, तो in the course of evolution इसकी लीव्स भी जो है वो डिसअपियर हो गई हैं। सो ये क्या है, कस्क्यूटा ectoparasite है, दूसरे प्लांट्स के ऊपर सर्वाइव करता है, न्यूट्रिएंट्स उसमें से लेता है, खुद फोटोसिंथेसिस नहीं करता क्योंकि क्लोरोफिल भी नहीं है और लीव्स भी नहीं है। अब तो मतलब क्लोरोफिल नहीं है, it has lost its chlorophyll, और लीव्स क्यों? क्योंकि इवोल्यूशन हो गया, जब उसकी जरूरत ही नहीं थी, दूसरे प्लांट से न्यूट्रिशन ले लिया तो क्लोरोफिल और लीव्स की जरूरत ही नहीं थी, इसलिए वो डिसअपियर हो गए हैं। Endoparasite मतलब है कि Parasite जो है इनसाइड द host body रहेगा, होस्ट की बॉडी के अंदर रहेगा ये Parasite. डिफरेंट डिफरेंट साइट पे रह सकता है, जैसे कि आरबीसीज, किडनी, लीवर। और अगर अंदर रह रहा है तो इसके अंदर बहुत ही एक्सट्रीम स्पेशलाइजेशंस होंगी और लाइफ साइकिल बहुत ही कॉम्प्लेक्स होगी। ठीक है, Brood parasitism क्या होता है देखो, Brood Parasitism एक ऐसा parasitism है जो कि बर्ड्स में देखने को मिलता है। इसमें क्या होता है, पैरासिटिक बर्ड्स एग ले करती हैं किसी दूसरे बर्ड के नेक्स्ट नेस्ट में, यानी कि होस्ट के नेस्ट में जाके एग ले करती हैं और फिर होस्ट बर्ड ही उस एग्स को इंक्यूबेट करते हैं। आप ये देखिए, कुकू बर्ड का एग्जाम्पल और क्रो का दिखता है। कुकू बर्ड जो है वो पैरासिटिक बर्ड है। कुकू बर्ड पैरासिटिक बर्ड है, वो एग ले करती है क्रो के नेस्ट में, यानी कि क्रो जो हो गई वो होस्ट हो गई। अब इवोल्यूशन के टाइम पे इवोल्यूशन मतलब से ऐसा हुआ कि जो कुकू बर्ड यानी कि पैरासिटिक बर्ड के एग्स थे वो इवॉल्व हो गए। कैसे इवॉल्व हो गए? ताकि वो होस्ट के एग के साथ जैसे दिखने लगे, यानी कि क्रो के एग जैसे दिखने लगे साइज में, कलर में, ताकि होस्ट जो है, क्रो जो है, वो उनको पहचान ना पाए कि वो फॉरेन एग्स हैं, वो किसी दूसरे बर्ड के एग्स हैं, और उनको अपने नेस्ट से इजेक्ट आउट ना कर दे, बाहर ना निकाल दे, इसलिए वो ऐसे इवॉल्व हो गए। सो ये जो टाइप का Parasitism हमने देखा बर्ड्स के केस में, कुकू बर्ड और क्रो के बीच में, तो इसको बोलते हैं Brood Parasitism. ठीक है, सो Parasitism के बारे में काफ़ी इंफॉर्मेशन थी ये, notes भी काफ़ी हैं, आप इस, इससे इजीली समझ सकते हैं, इनफ है। Amensalism क्या है? Amensalism एक ऐसा interaction है दो ऑर्गेनिजम्स के बीच में, जो कि दोनों ऑर्गेनिजम्स डिफरेंट स्पीशीज के होते हैं। अब इसमें एक स्पीशीज क्या करती है, एक स्पीशीज इनहिबिट कर देगी, रोक देगी ग्रोथ ऑफ अदर, दूसरी स्पीशीज की ग्रोथ को। कैसे रोकेगी? कि वो स्पीशीज कुछ केमिकल्स सिक्रीट करेगी। अब जो ऑर्गेनिज्म यानी कि जो स्पीशीज इनहिबिट कर रही है किसी दूसरी स्पीशीज को, तो उसको तो बोलते हैं हम अमेंसेल। जो इनहिबिट कर रही है वो है अमेंसेल। और इस फिनोमिनन को जिसमें कि क्या हुआ, एक स्पीशीज की ग्रोथ रुक गई, इनहिबिट हो गई, कैसे? किसी दूसरी स्पीशीज के केमिकल सिक्रीट करने से, तो इस फिनोमिनन को हम बोलते हैं अलीलोपैथी। एलीलोपैथी हम बोलते हैं, एलीलोपैथी प्लांट्स के केस में। इस फिनोमिनन को हम प्लांट्स के केस में एलीलोपैथी कहते हैं, एंटीबायोसिस भी कहते हैं या फिर बायोलॉजिकल एंटागोनिज्म भी कहते हैं। ये दो इसके एग्जाम्पल्स हैं, आप देख लीजिए। कन्वॉल्व्यूलस अर्वेंसिस, ये क्या एक टाइप का वीड होता है, हिंदी में इसको बोलते हैं हिरणपग, है ना, या फिर, अ, बिन, अ, फील्ड बिंड वीड। तो ये वीड है, तो ये क्या करता है, ग्रोथ, जो हमारी वीट की ग्रोथ होती है उसको इनहिबिट कर देता है, रोक देता है। और ऐसे ही आप नेक्स्ट एग्जांपल देख सकते हैं, ब्लैक वॉलनट जिसको जुगलैंस रीजिया भी बोलते हैं, वो जुगलॉन रिलीज करता है केमिकल जो कि टॉक्सिक होता है बाकी के प्लांट्स के लिए, जैसे कि एप्पल के लिए, अल्फाल्फा के लिए एक्सेट्रा।
Amensalism यही छोटा सा interaction है, आप इतना काफ़ी है इसके लिए कि क्या होता है और क्या इसके एग्जाम्पल्स हैं। So this is enough for Amensalism. और इसी के साथ Population interaction का टॉपिक फिनिश होता है यहाँ पर। next lecture से, नेक्स्ट क्लास से इकोसिस्टम के बारे में स्टार्ट करेंगे। notes आप साथ के साथ प्रिपेयर करते रहिए, कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। टॉपिक वाइज एक, एक एक करके वन बाय वन सारे concepts notes के साथ क्लियर करते हुए चलेंगे। सो इसी के ऐसे ही क्लास के साथ आप जुड़े रहिए। Thank you so much.